नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में जहां एक तरफ शराबबंदी है तो वहीं दूसरी तरफ शराब तस्करी हर एक प्रयास में लगे हुए हैं कि किस तरीके से शराब की तस्करी की जाए। Bihar सरकार भी लगातार शराब तस्करी को पकड़ने के लिए हर एक प्रयास में जुटी हुई है। वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की बात करें तो Bihar में शराबबंदी है, लेकिन एक ऐसा मामला सामने आया है जहां अब ये सवाल उठा रहा है कि शराब तस्करी की जो अब मनोबल है वो इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि उन्हें इस बात का भी डर नहीं है कि 24 घंटे पहले उसी ज़िले में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आने वाले हैं और उनके 24 घंटे के बाद तुरंत से शराब तस्करी शुरू हो जाती है। दरअसल घटना Bihar के muzaffarpur जिले की है, जहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो हैं वो पहुंचते हैं और पहुंचने के बाद 24 घंटे के बाद शराब तस्करी का मामला सामने आता है। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार शराबबंदी के लाखों दावे कर रहे हैं, मगर शराब की तस्करी का सिलसिला जारी है, जहां शराब तस्कर जो हैं नए-नए तरीके अपनाकर अपने कारोबार को आगे बढ़ाने में लगे हुए हैं। वहीं Bihar पुलिस भी अवैध शराब के कारोबार को विफल करने के लिए लगातार प्रयास कर रही है। ताज़ा मामला muzaffarpur बेला औद्योगिक क्षेत्र फेज वन का है। दरअसल muzaffarpur के बेला औद्योगिक क्षेत्र में गुरुवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लेदर क्लस्टर में पालन का घर का उद्घाटन करने पहुंचे थे। इसके बावजूद शराब तस्करों का मनोबल इतना बढ़ चुका है कि मात्र मुख्यमंत्री के जाने के बाद यानी कि 24 घंटे के बाद ही उसी बेला के औद्योगिक क्षेत्र में एक फैक्ट्री को शराब तस्करी के लिए इस्तेमाल कर रहे थे, जिसकी सूचना शुक्रवार को बेला थाना पुलिस को मिली। बेला थाना अध्यक्ष नीरू कुमारी ने दल बल के साथ जब फैक्ट्री पर छापा मारा तो वहां पर से एक ट्रक पर चार पिकअप और दो ऑटो पर भरी मात्रा में अवैध विदेशी शराब पाए गए हैं, जिसके बाद पुलिस बल ने फैक्ट्री के अन्य हिस्सों में भी छानबीन की तो पहले से स्टॉक किया हुआ था। विदेशी शराब के सैकड़ों कार्टून बरामद हुए। छापेमारी के दौरान भारी मात्रा में शराब मिलने पर आसपास के फैक्ट्री कर्मचारियों में भी हड़कंप मच गया। थानाध्यक्ष ने बताया है कि गुप्त सूचना मिली थी कि बेला फेज वन के फैक्ट्री में अवैध विदेशी शराब का कारोबार किया जा रहा है, जिसके आधार पर यह छापेमारी की गई है। छापेमारी में एक ट्रक के साथ कई छोटी-छोटी गाड़ियों में भी भारी मात्राओं में शराब बरामद किए गए। पूरे मामले में फिलहाल फैक्ट्री मालिक शिनाख्त की जा रही है।
पंजाब नंबर के इस ट्रक पर शराब के साथ आलू और भूसा लादा था। बीच में शराब के कार्टून जो हैं वो छिपाए गए थे। शराब को दूसरे इलाकों में खपाने के लिए पिकअप और टेंपू मंगाई गई थी। उस पर भले ही भूसा रखी गई थी, लेकिन उसके नीचे जो है वो शराब रखी गई थी। अनुमान के मुताबिक जब्त शराब की कीमत करीब एक करोड़ से भी ज्यादा बताई जा रही है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लेदर क्लस्टर में पालन के घर का उद्घाटन करने muzaffarpur पहुंचे थे, जहां muzaffarpur पहुंचने के चंद घंटों के बाद यानी कि 24 घंटों के बाद वहां पर एक भरी, भरी मात्रा में शराब तस्करी की जा रही थी। आपको बताते चले, जब इसकी सूचना बेला थाना अध्यक्ष को पता चली तो वहां पर जाकर वो शराब तस्करी के बारे में पता किया तो पता चला कि एक ट्रक के साथ दो तीन जो छोटी-छोटी गाड़ियां हैं उसमें भी शराब भरे गए हैं और इसकी तस्करी की जा रही थी। जहां एक तरफ bihar में शराबबंदी है और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इतने बड़े-बड़े दावे कर रहे हैं, तो वहीं जो शराब तस्कर हैं वो लगातार उनका जो मनोबल है वो बढ़ता चला जा रहा है और प्रशासन से बेखौफ होकर वो शराब की तस्करी कर रहे हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही और भी न्यूज और अपडेट के लिए देखते रहे News4Nation.